आओ दोस्तो आज हम आपको एक कहानी सुनाते हैं सिंगासन 32 आज एक रहस्मई कहानी आपको सुनाने जा रहे हैं महराजा विक्रमादित की कहानी सिंगासन 32 आए सुनते हैं प्राचीन काल में प्राचीन समय की बात है उज्जन में राजा भोज राज करते थे वह बड़े दानी और धर्मात्मा थे उनकी बारे में प्रिशिद्ध था कि वह ऐसा न्याय करते कि दूध और पानी अलग-अलग हो जाए नगरी में एक किसान का खेत था जिसमें उसने कई साग सबजी लगा रखी थी एक बार की बात है कि खेत में बड़ी अच्छी फसल हुई पूरी जमीन पर तो खूब तरकारियां आई लेकिन खेत के बीचों वीज थोड़ी सी जमीन खाली रह गई हाला की किसान ने उस जमीन पर धी वीज डाले थे लेकिन वहां कुछ भी नहीं हुगा किसान ने वहां खेत की रखवाली के लिए एक मचान बना लिया जब भी किसान मचान पर चड़ता अपने आप जिल्लाने लगता कोई है कोई है राजा भोज को पकड़ लाओ और सजा दो मेरा राज उससे ले लो जाओ जल्दी जाओ सारी नगरी में ये बात आग की तरह फैल गई राजा भोज के कानों में भी पहुची और राजा ने कहा मुझे उस खेत पर ले चलो मैं सारी बातें अपनी आखों से देखना और कानों से सुनना चाहता हूँ राजा भोज जब उस जगह पहुचे तो उठोने भी वही देखा की किसान मचान पर खड़ा है और वह कह रहा है राजा होज को फोरन पकड़ लाओ और मेरा राज उस से ले लो यह सुनकर राजा चिंतित हो गए चुपचाप महल में लोट आए उन्हें राधभर नींद नहीं आई सभेरा होते होते उन्होंने ताज के जयोगसियों और जानकार पंडितों को इकठा किया उन्होंने अपनी गोपनिये विद्या से पता लगाया कि उस मचान के नीचे कुछ छिपा है राजा ने उसी समय आज्या दी कि उस जगह को खुदवाया जाए खोधती खोधते जब काफी मिट्टी निकल गई तो अचानक एक सिंगासन प्रकट हुआ जो सिंगासन के चारों और आठ आठ पुतलियां यानि कुल 32 पुतलियां खड़ी थी सबकी अचरच का ठिकाना ना रहा राजा को ख़बर मिली तो सिंगासन को बाहर निकालने को कहा लेकिन कई मजदूरों के जोर लगाने पर भी वह सिंगासन टस से मस ना हुआ तब एक पंडित ने कहा कि यह सिंगासन देवताओं का बनाया हुआ है अपनी जगह से तब तक नहीं हटेगा जब तक की राजा स्वयम इसकी पुजा अर्चना ना करे राजा ने ऐसा ही किया पुजा अर्चना करती ही सिंगासन ऐसे उपर उठ आया मानों फूलों का हो राजा बड़े खुश हुए सिंगासन में करे तरह के रत्न जड़े थे जिनकी चमक अनूखी थी सिंगासन के चारों और 32 पुदलियां बनी थे उनके हाथ में कमल का एक एक फूल था राजा ने होक्म दिया कि खजाने में से रुपिया लेकर सिंगासन दुरुस्त करवाएं सिंगासन सुंदर होने में पांच महिने लगे अब सिंगासन दमक उठा था जो भी देखता देखता ही रह जाता पुदलियां ऐसी लगती मानों अभी बोल उठेंगी राजा ने पंडितों को बुलाया और कहा आप लोग कोई अच्छा मुहूर्त निकालें उस दिन मैं इस सिंगासन पर बैठूंगा दिन तै किया गया दूर दूर तक लोगों को निमंतर भेजे गए तरह तरह के बाजे बजने लगे महल में खुशियां मनाई जाने लगी पूजा के बाद जैसे ही राजा ने अपना दाहिना पेर बढ़ा कर सिंगासन पर रखना चाहा कि सारी पुत्लियां खिल खिला कर हस पड़ी लोगों को बड़ा अचमभा हुआ कि यह बेजान पुत्लियां कैसे हस पड़ी राजा ने अपना पेर खीच लिया और पुत्लियों से पूछा ओ सुन्दर पुत्लियों ससच बताओ कि तुम क्यों हसी पहली पुत्लि का नाम था रत्नमंजरी राजा की बात सुनकर वह बोली हे राजन आप बड़े तेजस्वी हैं धनी हैं बलबान हैं लेकिन इन सब बातों का आपको घमंड भी है जिस राजा का यह सिंगासन है वह दानी बीर और धनी होते हुए भी बिनम्र थे परंतु परम दयालू भी थे राजा बड़े नाराज हुए कुतली ने समझाया महराज यह सिंगासन परम परतापी और ज्यानी राजा बिक्रमादित्त का है राजा बोले मैं कैसे मानूं की राजा बिक्रमादित्त मुझसे ज़्यादा गुणी और पराक्रमी थे पुतली ने कहा ठीक है मैं तुम्हे राजा बिक्रमादित्त की एक कहानी सुनाती हूं सिंगासन बत्तिसी की पहली पुतली रत्न मंजरी ने सुनाई एक कहानी आगर